गाईज आज कल सराब को धडले से बेचा और पिया जा रहा है इसलिए ही आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि लोग सराब क्यों पीते हैं और पीने के बाद सरीर में क्या होता है गाईज जब सराब मूर से होती हुए पेट में जाती है तो मैं छोटी आज में जाकर observer हो जाती है और फिर उसके बाद छोटी आज से ही है हमारे खून में जाती है गाइस यहीं से सारा खेल सुरू होता है क्योंकि सराब खून के द्वारा हमारे बें में पहुंसती है और कुछ hormones release करवाती है जैसे dopamine, melatonin, serotonin, adi इन हर्मोन की वज़े से ही व्यक्ति को थोड़ा अच्छा मैसूस होने लगता है लेकिन जब अधिक मात्रा में एलकोहल को लिया जाता है तो लीवर पर इसका बुरा असर पड़ता है क्योंकि लीवर इस जहरी केमिकल को कम करने का काम लगातार करता रहता है लेकिन लंबे समय तक ऐसा करते रहने से लीवर डैमेज होने लगता है इसका परिणाम यह निकलता है कि फैटी लीवर, लीवर सर्सिस, लीवर हैपिटाइटिस जैसी खतरनाक बिमारिया व्यक्ति को जखड लेती है जिससे व्यक्ति गंबीर रूप से विमार हो जाता है इसलिए जितना हो सके इसका सीमित मत्रा में ही सेवन करें तो गाइस कैसी लगी आपको एजाम करी, कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें